हेलो दूस्तो मैं हूँ आशी शो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे किसी भी रूम को इंस्टॉल कर सकते हो तो दूस्तो मैं और इस रेकवरी के लिंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डिवाइस रेडमी नोट 7 या फिर फाइल होंगी या फिर कोई और इंपोरेंट फाइल तो दूस्तों आपको इन सारी फाइल को कहीं और सेफ करके रख लेना है आप इने मेमोरी कार्ड में या फिर अपने कंप्यूटर लैप्टॉप में इसे कॉपी करके रख सकते हो वो फॉर्मिट डिटा करने के बाद देटा है वो completely delete हो जाएगा तो दूस्तों सबसे पहले आपको menu में जाना है मैंच partition के अंदर जाना है data के अंदर जाना है और format पर आंदर जाकर आपको आपको yes type करके confirm कर देना है और आपका जो phone है वो fully format हो जाएगा अगर आपने कोई भी pattern डाल के रखा था कुछ भी डाल के रखा था तो दोस्तों आपका जो phone है वो fully format हो चुका है आप यहां पर देख पाओगे कि आपकी जो internal memory है वो पुरी पुरी शो कर रही है अब दोस्तों आप अपने pen drive में ROM को डाल कर OTG से अपने phone में लगा कर आप USB storage पर जैसे क्लिक करोगे तो आपकी OTG detect हो जाएगी pen drive detect हो जाएगी और वहां से आप अपनी ROM को इंस्टॉल कर सकते हो मैंने micro HD में अपनी ROM को डाल के रखा है तो मैं उससे select करूँगा और दोस्तों मैंने micro HD में जहां पर भी अपनी ROM को रखा है मैं यहां पर दोस्तों अपनी ROM को select करूँगा और select करने के बाद उसे दोस्तों मैं install कर दूँगा दोस्तों थोड़ी देर में जो ROM है वो install हो जाएगी और एक और बात दोस्तों इस ROM में आपको GPS को अलग से install करने की जरूद नहीं है अगर क दोस्तों GPS को install करने की जरूद उन्हीं ROM से में आईगी जिन ROM में आपको GPS पहले से डले हुए नहीं मिलते हैं Google की Apps आपको उस ROM में डले हुए नहीं मिलेंगे तो फिर आपको उसी ROM के साथ GPS को install करना पड़ेगा जिससे कि line is OS हो गया और दूसरी ROM हो गई जिन में कि आपको GPS डले हुए नहीं मिलते हैं लेकिन Pixel Experience हो गया और Evolution X ROM हो गई तो उनके साथ दोस्तों आपको GPS को install करने की जरूद नहीं है उनमें आपको पहले से GPS अंदर मिल जाते हैं अब दोस्तों आप detect कैसे कर सकते हो कि कि किसी भी ROM में GPS पहले से included है या नहीं है तो आप उसके size को देखक नहीं हो और दोस्तों अगर GPS को फिर भी इंस्टॉल कर लेते हो तो भी कोई दिक्कन नहीं आएगी वो परफेक्टली काम करेंगे तो दोस्तों एक और तरीका है जिससे कि आप पता लगा सकते हो कि जरूम फाइल को आप इंस्टॉल कर रहे हो उसमें GPS पहले से डले हुए है या नहीं डले हुए तो फिर दोस्तों आप क्या करो सबसे पहले आप रूम फाइल को इंस्टॉल कर लो और इंस्टॉल होने के बाद आप अपने डेवाइस को रीबूट कर लो और रीबूट करकर आप देखो कि आपको वहां पर प्ले स्टोर या गूगल की कोई भी आप मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं अगर आपको नहीं मिलते हैं तो फिर आप फिर से अपनी रीकवरी में जाएए रीकवरी में जाने के बाद आप वाइप कर सकते हो या फिर फॉर्मेट डीटा कर सकते हो और यह करने के बाद दोस्तों आप रूम फाइल को फिर से इंस्ट समको और थोड़ी देन में दोस्तो रोम बूट हो जाएगी अब मैं आपको एक बात बता दू तो रोम को पहली बार बूट होने में पांस से दोस्तो आपके रीकवरी में कोई दिक्कत है जिसकी वज़़े से वह रोम फाइल को इंस्टॉल नहीं कर पा रहा है तो आपको एरर देखने को मिलेगा और दोस्तो बहुत सारे जो एरर से वह फॉर्मेट डिटा करकर फिक्स हो जाते हैं तो अगर फॉर्मेट डिटा करने के अजन के वाद अगर आप पोई को इंस्टॉल नहीं कर पा रहा हूं तो फिर आप को एर्ट में रीकवरी को बदल सकते हो या फिर डूस्तो आप चेक कर सकते हो और फाइल करेफ्ट तो यह या इस फाइल में कोई दिक्कत तो नहीं है तो दोस्तो आज की विडियो में मैंने you बताया एक पूरा इंञेशन प्रोसेस की आप रोंस को कैसे इंच्टॉल कर सकते हो किसी भी डिवाइस में मैंने आपको रेड्मी नोट7 में बताया है आप किसी और डिवाइस में भी इसे यूज़ कर सकते हूं तो ठीक दोस्तों आज की विडियो में इतना है थेंक यू एन वा नाइश देर